हेलो दोस्तों, कैसे आप लोग? मैं उम्मीद करता हूं आप अच्छे होंगे और आपका पढ़ाई अच्छा चल रहा होगा। चलिए आज के इस वीडियो में हम देखेंगे इकोनॉमी एंड marketing का टेस्ट नंबर टू है, ठीक है। हम पहला टेस्ट आपको दिए थे तो आपको बहुत अच्छा लगा था, काफ़ी अच्छा आप लोग का रिस्पॉन्स रहा था, तो इसीलिए हम दूसरा लेकर के आए हैं। इस टेस्ट में आज का जो क्वेश्चन है ये आपको लगाना है और कॉमेंट बॉक्स में बताना है कि आपका कितना मार्क्स आ रहा है, ठीक है। तो सीरियसली इस टेस्ट को आपको लगाना है, ठीक है। हम हर क्वेश्चन के बाद आपको दो तीन सेकेंड का टाइम देंगे, आप उसमें आंसर अपने कॉपी में लिख लीजिएगा और लास्ट में आप कॉमेंट बॉक्स में लिखकर बताइएगा कि आपका कितना नंबर आया, ठीक है। तो देखिए पहला क्वेश्चन क्या है कि ग्लोबलाइजेशन मीन्स क्या होता है, ठीक है, यानी कि वैश्वीकरण जो है क्या है। देखिए वैश्वीकरण और ग्लोबलाइजेशन का मतलब होता है कि आपके साथ जो प्रोडक्शन हो रहा है ना, मतलब आप अपने घरेलू बाजार को इस दुनिया के बाजार के साथ अगर जोड़ लेते हैं ना, तो वही होता है ग्लोबलाइजेशन, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। देखिए इसमें क्या लिखा हुआ है कि इंटीग्रेशन ऑफ डोमेस्टिक इकोनॉमी, ठीक है, integration of domestic economy with world economy. जब अपने डोमेस्टिक इकोनॉमी को आप वर्ल्ड इकोनॉमी के साथ जोड़ लेते हैं तो उसे ही हम क्या बोलते हैं, तो ग्लोबलाइजेशन बोलते हैं, ठीक है। समझ गए पहला क्वेश्चन। चलिए हम दूसरा क्वेश्चन को देखते हैं, ठीक है। पहले हम आपको दो सेकेंड देंगे, आप देख लीजिएगा, उसके बाद हम आंसर देंगे, ठीक है। देखिए दूसरा क्वेश्चन क्या है कि the demand of commodity is direct demand, मतलब आप किसी वस्तु का डिमांड जो करते हैं तो डायरेक्ट डिमांड होता है, ठीक है। But demand of factor production is called, तो इसको हम क्या बोलते हैं, ठीक है। आपको आंसर पता चल गया। चलिए हम अब इसका आंसर बताते हैं। इसका कहने का मतलब है, सपोज कीजिए कि जैसे कि आप अगर एक मोबाइल डिमांड किए, ठीक है, आपको एक मोबाइल लेना है, तो मोबाइल का जो डिमांड किए ये आप क्या था, डायरेक्ट डिमांड किया, ऑर्डर किए, पैसा दिया, आ गया। लेकिन इसके अंदर जो प्रोडक्ट लगा हुआ है, कई सारा प्रोडक्ट से मिल करके चीज़ें बना हुआ है, छोटा छोटा कंपोनेंट से, तो वो जो डिमांड होता है उसको हम क्या बोलते हैं, तो उसको हम बोलते हैं ड्राइव डिमांड बोलते हैं, समझ गए। जैसे कि कोई भी आप एक कंप्लीट प्रोडक्ट अगर खरीदते हैं तो उसमें और भी बहुत सारा चीज़ों से कंपोनेंट से मिल करके बना होता है, तो ये जो हम खरीदते हैं तो इसको हम डायरेक्ट डिमांड बोलते हैं, ठीक है। लेकिन जो ऐसे फैक्टर जो लगा रहता है, यानी कि फैक्टर ऑफ प्रोडक्शन जो होता है उसको हम क्या बोलते हैं, कौन सा डिमांड बोलते हैं, तो उसको हम ड्राइव डिमांड बोलते हैं। समझ गए चीज़ों को। चलिए अब हम देखते हैं तीसरा नंबर क्वेश्चन आपका क्या है। देखिए तीसरा नंबर क्वेश्चन क्या है, हम क्वेश्चन पढ़ देते हैं, उसके बाद आपको आंसर टिक लगा लेना है, ठीक है। देखिए bank rate is the rate of interest, तो बैंक रेट जो होता है, देखिए इसमें हिंदी का जरूरत नहीं था इसीलिए मैं नहीं लिखा हूँ, ठीक है, आपको समझ में आ जाएगा। इससे पहले हम आपको जो चीज़ें बताए थे जब हम बैंक पढ़ाए थे, देखिए हिंदी में जो हम चार पाँच वीडियो डाले हैं इकोनॉमी का, उसको आप ज़रूर देख लीजिएगा, उसमें इतना कुछ कवर कर दिया है ना शॉर्ट फॉर्म में कि आपको बहुत बेनिफिट मिलेगा, ठीक है। हम उसमें पढ़ा दिया आपको क्या कि जैसे कि रेपो रेट होता है, ठीक है, उसके बाद क्या तो बैंक रेट होता है वो, उसके बाद कौन तो रिवर्स रेपो रेट होता है, समझ गए। तो ये सब हम पढ़ा चुके हैं, ठीक है। तो आप चलिए आपको आंसर पता चल गया, मैं बताता हूँ। देखिए पहले थोड़ा सा समझ लीजिए एक मिनट, उसके बाद मैं आंसर बताता हूँ। देखिए ये यानी कि रेपो रेट जो होता है और बैंक रेट, ये दोनों में क्या होता है कि आर यानी कि RBI reserve bank of India से कौन, तो कमर्शियल बैंक जो होता है ना ये लोन लेता है, समझ गए बात, यहाँ से लेता है पैसा है, ठीक है। और इसके बाद ये किसको देता है पैसा, तो पब्लिक के पास पैसा ये देता है अपना लोन के रूप में, समझ गए बातों को। तो दोनों में अगर यही काम होता है सर, तो दोनों का अलग अलग नाम क्यों है, तो अलग अलग नाम इसलिए है क्योंकि ये जो रेपो रेट दे रहे हैं ना, इससे होता है शॉर्ट टर्म के लिए, ठीक है, थोड़ा समय के लिए, यानी कि शॉर्ट टर्म के लिए जब लिया जाता है पैसा तो इसमें रेपो रेट होता है। और जब लॉन्ग टर्म के लिए यही काम होता है तो हम इसको क्या बोलते हैं, बैंक रेट बोलते हैं, बैंक दर बोलते हैं, समझ गए। तो ये उसमें क्या होता है, लॉन्ग टर्म के लिए लोन होता है, समझ गए चीज़ों को। चलिए इतना चीज़ तो आप समझ गए। आप एक आपको बची है क्या, रिवर्स रेपो रेट। इसमें क्या होता है कि जैसे पहले इस दोनों इस दोनों केस में क्या होता था कि आरबीआई से बैंक लेता था कमर्शियल बैंक पैसा, उसके बाद पब्लिक तक जाता था। अब इसमें क्या होगा रिवर्स रेपो रेट में कि ये अब क्या होगा कि आप जो कमर्शियल बैंक है ना ये अपना पैसा आरबीआई के पास रखेगा, समझ गए बातों को। तो इसको हम क्या बोलते हैं, रिवर्स रेपो रेट बोलते हैं। तो ये भी शॉर्ट टर्म के लिए ही होता है। तो रेपो रेट और reverse repo rate short term के लिए होता है, लेकिन बैंक रेट जो होता है ये लॉन्ग टर्म के लिए होता है, समझ गए बातों को। चलिए अब देखते हैं हम अगला ऑप्शन। देखिए एक चीज़ आपको और ध्यान रखना है कि जो रेपो रेट होता है हमेशा ज़्यादा होता है किससे, रिवर्स रेपो रेट से, क्योंकि जब बैंक कमर्शियल बैंक आरबीआई के पास पैसा लेने के लिए आया तो आरबीआई महंगा पैसा दिया, इसको महंगा रेट पर दिया। सपोज कीजिए अगर ये एक, एक एग्जाम्पल लेते हैं कि चार परसेंट रेट पर दिया, ठीक है, लेकिन यही बैंक अगर आरबीआई के पास पैसा रखने के लिए जाएगा तो ये बोलेगा हम उतना पैसा तुमको नहीं देंगे, हम थोड़ा कम रेट देंगे अगर हमारे पास रखना है तो। तो सपोज कीजिए तीन परसेंट दे देगा, ठीक है, थोड़ा सा कम दे देगा, मतलब हम एक एग्जाम्पल लेकर के आपको बता रहे हैं, समझिए बात। तो ये भी क्वेश्चन पूछा जाता है कि रेपो रेट और रिवर्स रेपो रेट में ज़्यादा रेट किसका होता है, तो ज़्यादा होता है आपको रेपो रेट का, जो आरबीआई से लेता है कमर्शियल बैंक को, समझ गए। चलिए आगे देखिए, देखिए इसमें तो कौन हो जाएगा, तो ऑप्शन नंबर सी को देखिए, at which the commercial bank borrow money from RBI, मतलब आरबीआई से जो मनी उधार लेता है कमर्शियल बैंक, तो उसी को हम क्या बोलते हैं, बैंक रेट। एक चीज़ और यहाँ पे अगर लगा रहता तो ये ज़्यादा अच्छा ऑप्शन मतलब बन पाता। क्या लगा रहता कि फॉर लॉन्ग टाइम, क्योंकि ये लॉन्ग टाइम के लिए होता है। लेकिन एक चीज़ और आपको मानना है, अगर यहाँ पे रिवर्स रेट तो आपसे पूछ भी नहीं रहा है, ये तो ऑप्शन में है भी नहीं कहीं, तो मतलब अब ये भी ऑप्शन सही हो जाएगा इसके लिए भी, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं। देखिए आगे आपका क्या है कि चार नंबर क्वेश्चन। देखिए चार नंबर क्वेश्चन क्या है, चार नंबर है कि फिलिप्स वक्र क्या रिलेशन दिखाता है। तो देखिए ये जो रिलेशन दिखाते हैं ना, ये क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है, आप इसको इंपॉर्टेंट लगा लीजिए। तो ये इन्फ्लेशन और बेरोजगारी यानी कि अनएम्प्लॉयमेंट में रिलेशन दिखाते हैं। इन्फ्लेशन के मतलब हम आपको क्या पढ़ाए थे, तो ये पढ़ाए थे कि इन्फ्लेशन में क्या होता है कि इसमें क्या होता है, चीज़ों का दाम बहुत बढ़ जाता है, समझ गए। और अनएम्प्लॉयमेंट में क्या हो गया कि मतलब लोगों के पास कोई भी रोजगार नहीं है। तो इनका कहने का मतलब क्या था, इस वक्र के द्वारा क्या दर्शाया गया कि अगर सपोज कीजिए कि अनएम्प्लॉयमेंट अगर बढ़ेगा, अनएम्प्लॉयमेंट बढ़ेगा मतलब लोगों के पास रोजगार नहीं है, तो मतलब लोगों के पास पैसा नहीं है, तो अपने आप क्या होगा, मार्केट के अंदर मतलब जो महंगाई है वो कम हो जाएगा। जब लोगों के पास पैसा ही नहीं तो महंगाई कहाँ से रहेगा, तो कम हो जाएगा। तो यहाँ पे आप क्या देख रहे हैं, अनएम्प्लॉयमेंट बढ़ रहा है तो मार्केट के अंदर महंगाई जो हो रहा है क्या हो रहा है, कम रहा है, यानी कि इन्फ्लेशन क्या हो रहा है, तो डाउन हो रहा है। तो इसमें दोनों में कैसा रिलेशन है, तो इन्वर्सली प्रोपोर्शनल। वही दूसरे तरफ क्या देखिएगा कि अगर अनएम्प्लॉयमेंट घटेगा, मतलब रोजगार लोगों को बढ़ेगा, एम्प्लॉयमेंट बढ़ेगा, तो इसके विपरीत अब क्या हो जाएगा यहाँ पे कि फिर इन्फ्लेशन क्या होने लगेगा कि बढ़ने लगेगा। ये इनके द्वारा ये कर्व दिया गया था, उस कर्व में बताया गया था कि जब यहाँ यहाँ पे लोग के पास एम्प्लॉय मतलब एम्प्लॉय होने लगेगा, लोग आने के लोग के पास काम लगने लगेगा तो पैसा आने लगेगा, तो मतलब क्या होगा, आप मार्केट में तो खर्चा करने जबे करेंगे ना, तो जब पैसा आता है तो अलग अलग तरह से लोग डिमांड करते हैं चीज़ों को, ठीक है, तो वहाँ पर दाम बढ़ने लगता है, जो ये कर्व में दिखाए थे। चलिए आप, मैं उम्मीद करता हूँ कि आप सब एक्शन मतलब जो ऑप्शन है वो सेलेक्ट करते होइएगा, ठीक है, तो मतलब आपको पूरे ईमानदारी पूर्वक बताना भी है। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है कि the process of curing inflation by reducing the money supply is called. देखिए जब भी क्या होता है ना कि इन्फ्लेशन हो जाता है, ये एक एक पॉइंट हम आपको हिंदी वाले इकोनॉमी में पढ़ा रखे हैं, अगर आप नहीं देखे तो जरूर देख लीजिएगा। देखिए इन्फ्लेशन जब हो जाता है मतलब महंगाई बहुत बढ़ गया, तब इन चीज़ों को हम क्या करते हैं कि मनी सप्लाई में रिड्यूस करके, तो ये किसके द्वारा किया जाता है, ये कंट्रोल आरबीआई के द्वारा किया जाता है, ठीक है। तो जो हम मनी सप्लाई में जो रिड्यूस करते हैं मार्केट के स्टेबल बनाए रखने के लिए, तो हम उसको क्या बोलते हैं, तो डिसइन्फ्लेशन बोलते हैं। समझ गए बातों को। देखिए अब यहाँ पे हम ऑप्शन एक देख ले। देखिए कॉस्ट पुल इन्फ्लेशन क्या होता है कि हम किसी प्रोडक्ट को, अगर कंपनी में कोई प्रोडक्ट बन रहा है ना, अगर वहाँ पे बनने में ही इसका ज़्यादा पैसा लग गया किसी कारणवश, सपोज कीजिए कि उसका रॉ मटेरियल ज़्यादा हो गया, चाहे लेबर कॉस्ट ज़्यादा लग गया, ठीक है, चाहे मशीनिंग चार्ज ज़्यादा लग गया, इसके वजह से ये प्रोडक्ट जो बना इसी का कॉस्ट अगर ज़्यादा हो गया तो ये मार्केट में आएगा तो महंगा ही बिकेगा, तो इसको हम क्या बोलते हैं, कॉस्ट पुल इन्फ्लेशन बोलते हैं। और डिमांड पुल क्या होता है, तो डिमांड पुल वो होता है कि बाजार में सामान कम है, ठीक है, लेकिन मतलब जब डिमांड ज़्यादा हो गया, कहने का मतलब है कि डिमांड अब ज़्यादा हो गया और सप्लाई कम है, मतलब पीछे से चीज़ें आ कम रहा है फैक्ट्री से बन के और लोगों का डिमांड ज़्यादा है, तो इस केस में भी क्या होता है कि यहाँ पे महंगा हो जाता है चीज़ें, तो इसको हम क्या बोलते हैं, डिमांड पुल इन्फ्लेशन बोलते हैं। समझ गया। चलिए आगे देखते हैं छः नंबर क्वेश्चन। देखिए छः नंबर क्वेश्चन क्या है कि आपका यहाँ पे दिया है कि the different between the GNP and NNP. हम आपको सब कुछ पढ़ाए हैं क्या, तो जीडीपी पढ़ाए हैं, ठीक है, जीडीपी पढ़ाए, एनडीपी पढ़ाए, जीएनपी पढ़ाए, एनएनपी पढ़ाए, यानी कि फैक्टर कॉस्ट पे कैसे निकालते वो भी पढ़ाए हैं, ठीक है, और मतलब मार्केट कॉस्ट पे कैसे निकालते वो भी पढ़ाए हैं। तो ये तो क्वेश्चन बहुत सिंपल हो जाएगा आपके लिए, मतलब जीएनपी इक्वल टू यहाँ पे एनएनपी, N N P equal to में क्या हो जाएगा, तो जी एन पी, ठीक है, जी एन पी माइनस में क्या, तो अगर इंग्लिश में लिखते हैं तो डिप्रेसिएशन हो जाएगा, ठीक है, डी हो जाएगा डिप्रेसिएशन, अगर हिंदी में लिखते हैं तो इसको क्या हो जाएगा, मूल्य ह्रास हो जाएगा। समझ गए बातों को। चलिए अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, फिर चलिए आगे देखते हैं। देखिए आगे आपका सात नंबर क्वेश्चन है। देखिए इलास्टिसिटी, देखिए ये चारों चीज़ का हम डिस्कस कर चुके हैं, तो यहाँ पे हम सिर्फ आंसर देखेंगे। देखिए यहाँ पे क्या है कि डिमांड ऑफ नेसेसिटी, देखिए जब नेसेसिटी चीज़ों का जो डिमांड होता है ये किस में आता है, तो हमको क्या बताए थे आपको जब पीछे पढ़ाए थे, तो ये बताए थे कि देखिए परफेक्ट जो इन इलास्टिसिटी है और परफेक्ट इलास्टिसिटी है, ये दोनों चीज़ एक्चुअली रियल में रियल में एग्जिस्ट नहीं करता है। तो कैसा होता है, तो इमेजिनरी या आइडियल जो चीज़ आप बोल लीजिए, ठीक है, यही होता है। तो ये ग्राउंड लेवल पे एग्जिस्ट नहीं होता, तो नेसेसिटी गुड के लिए तो ये नहीं होगा। तो अब कौन हो जाएगा, इलास्टिसिटी हो जाएगा, इलास्टिसिटी ऑफ डिमांड, यहाँ पे डिमांड कर लीजिएगा, इलास्टिसिटी ऑफ डिमांड या चाहे इन इलास्टिसिटी ऑफ डिमांड, यही होगा ना दोनों को।
तो देखिए जब नेसेसिटी गुड्स हो गया जो भी, उसके लिए क्या होता है, तो इन इलास्टिसिटी ऑफ डिमांड होता है। इसको हिंदी में क्या बोलते हैं, तो बेलोचदार बोलते हैं, और इसको क्या बोलते हैं इलास्टिसिटी को, तो लोचदार बोलते हैं। समझ गए बातों को। तो देखिए नेसेसिटी गुड्स में आपका क्या आ जाएगा, जैसे कि आपके दिनचर्या का जो चीज़ हो गया, जैसे कि नमक हो गया, पानी हो गया, दवा हो गया, तो ये सब किसमें नेसेसिटी गुड में आ गया। और इलास्टिसिटी में क्या आ जाएगा कि जो आप सरप्लस चीज़ें चाहते हैं, फैसिलिटी के रूप में चाहते हैं, जैसे कि आपके पास सपोज कीजिए एक बाइक है, लेकिन आप सोच रहे हैं कि नहीं बुलेट ले लेंगे, ठीक है। आपके पास गाड़ी है, लेकिन आप सोच रहे हैं उसमें एक अच्छा वाला एसी लगा लेंगे, एक माइक लगा लेंगे, तो ये सब कहाँ आएगा, ये सब इलास्टिसिटी में आएगा। जो विलासता का वस्तु जो होता है ना सुख के लिए, वो सब चीज़ें किसमें, तो इलास्टिसिटी ऑफ डिमांड में आता है। चलिए आगे देखते हैं। आगे आपका आठ नंबर क्वेश्चन है। देखिए इसको देखिए, आठ नंबर क्वेश्चन क्या कह रहा है कि inflation is a situation characterise हुई। तो इन्फ्लेशन में आप क्या पढ़ें कि चीज़ों का दाम क्या होता है, बढ़ जाता है, मतलब सामान का दाम बढ़ जाता है। तो यहाँ पे क्या देखा जाता है कि सामान का दाम किस वजह से बढ़ गया, क्योंकि डिमांड जो हो गया ज़्यादा हो गया और सप्लाई हो गया कम हो गया। समझ गए बातों को। तो यहाँ पे देखिए ऑप्शन ए क्या लिखा है कि too much money chasing a too few products of goods, मतलब क्या होता है कि हम बहुत पैसे दे करके क्या करते हैं, कम सामान को खरीदते हैं, तो उसी को क्या बोलते हैं, इन्फ्लेशन बोलते हैं। मतलब सामान काफ़ी महंगा हो चुका है बाजार में, तो उसको हम क्या बोलते हैं, उस सिचुएशन को हम इन्फ्लेशन बोलते हैं। आप सोच रहे हो कि सर मार्केटिंग का क्वेश्चन तो हमको नहीं दिख रहा है, तो हम मार्केटिंग का आपको दो ऑब्जेक्टिव का वीडियो बना करके बहुत अच्छे से दिए हैं बुक के, तो वो आप देख लीजिए एक बार अच्छे से, ठीक है, अगर नहीं देखें तो ठीक है, ताकि वहाँ से आपको मार्केटिंग क्लियर रहेगा। हालांकि जब हम अगला वीडियो लेकर के आएंगे टेस्ट, तो उसमें ज़्यादा से ज़्यादा मार्केटिंग का क्वेश्चन डाल देंगे। चलिए देखिए यहाँ पे देखिए सभी क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, आप ध्यान से देखिए। देखिए ओपन मार्केट ऑपरेशन में क्या होता है, open market operation of RBI refers to buying और सेलिंग। देखिए ओपन मार्केट में क्या होता है कि आरबीआई के द्वारा चीज़ें बाइंग किया जाता है और सेलिंग किया जाता है। किस चीज़ का, तो जो गवर्नमेंट बॉन्ड जो होता है ना, उसी चीज़ का बाइंग और सेलिंग किया जाता है ओपन मार्केट में, ठीक है। तो इसमें गवर्नमेंट का जो बॉन्ड होता है इन चीज़ों को सेल करके, जैसे कि देखते हैं ना बड़े बड़े लोग होते हैं तो क्या करते हैं कि मतलब आरबीआई से कुछ बॉन्ड्स खरीद करके रख लेते हैं, तो वो कौन सा बॉन्ड होता है, जो गवर्नमेंट बॉन्ड होता है। फिर इसको जमा करने के बाद उस पर कुछ इंटरेस्ट के साथ आरबीआई ने उसको पैसा रिफंड करते हैं। समझ गए बातों को। चलिए आगे देखिए दस नंबर क्वेश्चन देखिए क्या है। दस नंबर है कि schedule bank have to register with. तो देखिए शेड्यूल बैंक किसके साथ रजिस्टर है, तो स्वाभाविक है आरबीआई के साथ ही रजिस्टर होता है ये बैंक, ठीक है। तो इन चीज़ों को आपको डायरेक्ट याद रखना है, ठीक है। आप आंसर टिक लगा रहे हैं ना अपने से कि मेरा ही देख ले रहे हैं आप भी, ठीक है। तो आपको अपने से देना है आंसर, मेरा नहीं देखना है, मेरा बाद में देखना है। देखिए ग्यारह नंबर क्वेश्चन देखिए क्या कर रहा है कि calculating national income which of the following is not include. ये इंपॉर्टेंट लगा लीजिए क्वेश्चन में, ठीक है, काफ़ी बार पूछा जाता है। जब हम नेशनल इनकम को कैलकुलेट करते हैं तो उसमें हम किसका इनकम कैलकुलेट नहीं करते, तो देखिए service of house wife, house wife इसका हम नहीं करते, क्योंकि जो आपका मम्मी घर में खाना बनाती है या सिस्टर या चाहे जो भी आपके घर में लोग हैं, तो उनको आप क्या करते हैं, पैसा थोड़ी ना देते, तो मतलब हाउस वाइफ को नहीं मिलता है, ठीक है। पेंशन देखिए ये भी कैलकुलेट नहीं होता है नेशनल इनकम, क्यों? क्योंकि पेंशन एक ट्रांसफर मतलब मनी है, इसके बदले कोई सर्विस नहीं दिया जाता है प्रेजेंट में, ठीक है। ये पहले सर्विस दिए उसके बदले इनको मिल रहा है, ठीक है। यानी कि इनकम ऑफ स्मगलर, तो ये तो इलीगल हो जाता है, तो ये तो आप ऐसे ही छांट दीजिएगा, तो क्या हो जाएगा, जो वॉचमैन का सैलरी जो होता है ना वो नेशनल इनकम के साथ कैलकुलेट किया जाता है, ठीक है। जो वॉचमैन होते हैं ना गार्ड, उनका सैलरी कैलकुलेट किया जाता है नेशनल इनकम के साथ, ठीक है। देखिए अब यहाँ पे बारह नंबर क्वेश्चन आप देखिए क्या कर रहा है, कह रहा है dairy activity is a part of. तो देखिए यहाँ पे आप थोड़ा सा कन्फ्यूज कीजिएगा, लेकिन मैं थोड़ा बताता हूँ आपको, समझिए। देखिए डेयरी एक्टिविटी, जब ग्वाला मतलब जैसे कि जिस आदमी के पास भैंस और गाय है वो अपना एक्टिविटी कर रहे हैं, दूध निकाल रहे हैं, खा रहे हैं, पड़ोसी को दे रहे हैं, तो वो सब क्या है, डेयरी एक्टिविटी, वो किस में आएगा, तो प्राइमरी में आएगा, समझ गए बातों को। लेकिन यही यहाँ से बेच लिया जाएगा जब कोई कंपनी के द्वारा, जैसे कि सुधा जैसे कंपनी के द्वारा, बेरका जैसा कंपनी के द्वारा खरीद लिया जाएगा, उसके बाद उसका मशीनीकरण किया जाएगा और उसके मशीनीकरण के दौरान जो मतलब उन चीज़ों को बनाया जाएगा तो वो किस में देखा जाएगा, तो वो चीज़ें देखा जाएगा जो फिनिश हुई प्रोडक्ट को बना। सपोज कीजिए कि दूध से मशीन में ले जाएगा, वहाँ पे उसको फाड़ करके उसके बाद उसको क्या बनाएगा कि पनीर बनाएगा, दही बनाएगा, अलग अलग। तो वो जो मशीन के अंदर जो काम हुआ वहाँ पे इंडस्ट्री के अंदर, तब आ जाएगा ये सेकेंडरी में, समझ गए, सेकेंडरी मार्केट के अंदर। और जब उसी चीज़ को, उसी प्रोडक्ट करके बाजार में ला करके बेचा जाएगा तब आ जाएगा टर्सरी में आ जाएगा, समझ गए बातों को, क्योंकि ये सर्विस क्षेत्र में आ जाएगा। जब बाजार में चीज़ें बिकने के लिए आ जाता है तो सर्विस क्षेत्र में काउंट होने लगता है, समझ गए। तो ये भी यहाँ पे डेयरी एक्टिविटी सिर्फ आपसे पूछा गया तो ये प्राइमरी में आ जाएगा, समझ गए। तो इतना चीज़ों को आपको याद रखना है यहाँ से। प्राइमरी का मतलब क्या, जो हमें डायरेक्ट नेचर से मिल रहा है, ठीक, सीधे सीधे हम ले रहे हैं, समझ गए चीज़ों को। तेरह नंबर क्वेश्चन क्या कह रहा है, देखिए इसको कह रहा है कि second five year plan is also known है। तो सेकंड फाइव ईयर प्लान किसके द्वारा दिया गया था, तो ये पीसी महालनोबिस के द्वारा दिया गया था। तो इनके नाम से भी हम सेकंड फाइव ईयर प्लान को जानते हैं। और ये क्या, तो फर्स्ट ईयर फाइव ईयर अगर प्लान आपसे पूछे तो मतलब हैराड डोमर मॉडल पे आधारित है, ठीक है। तो ऑप्शन ए हो जाता है अगर फर्स्ट पूछा रहता आपसे तब, ठीक है। ये कब से कब चला था, तो फर्स्ट जो था उन्नीस सौ इक्यावन से लेकर के और छप्पन तक चला था, ठीक है। और सेकेंड कब से, तो उन्नीस सौ छप्पन से लेकर के छप्पन से लेकर के और इकसठ तक के चला था, ठीक है, सेकेंड फाइव ईयर प्लान, ठीक है। चलिए देखते हैं लास्ट क्वेश्चन क्या है। लास्ट आपका चौदह नंबर क्वेश्चन है, ठीक है। इस क्वेश्चन का आपको आंसर देख लेना पहले, उसके बाद मेरा मतलब आंसर देखना। देखिए इन्फ्लेशन is cause by, ठीक है, इन्फ्लेशन और डी यानी कि और जो डिसइन्फ्लेशन होता है इससे हमेशा क्वेश्चन आता है, इसीलिए हम एक दो क्वेश्चन एक्स्ट्रा कंसीडर कर लिए, ठीक है। तो देखिए इन्फ्लेशन किसके वजह से होता है, तो हम आपको क्या बोले हैं कि मार्केट के अंदर प्राइस बढ़ जाता है, ठीक है, लेकिन वहाँ पे क्या होता है, डिमांड कम होता है। प्राइस किस लिए बढ़ गया, क्योंकि मार्केट के अंदर जो हो गया तरलता ज़्यादा हो गया, मनी का सप्लाई ज़्यादा हो गया, इसलिए। तो देखिए ऑप्शन ए क्या कर रहा है कि इंक्रीज इन मनी सप्लाई, तो बात बिल्कुल सही है, मनी सप्लाई का जब इंक्रीज हो जाता है मार्केट में तो इन्फ्लेशन हो जाता है। और साथ साथ क्या, तो डिक्रीज इन प्रोडक्शन, मतलब वहाँ पे दिखने लगता है प्रोडक्शन में डिक्रीज, क्योंकि अगर प्रोडक्शन में देखिए सप्लाई उधर से पीछे से सेम भी होते रहता है तभी भी प्रोडक्शन में डिक्रीज दिखने लगता है। क्यों दिखने लगता है, क्योंकि जब लोगों के हाथ में पैसा आया ना तो लोगों वैरायटी वैरायटी का चीज़ क्या करने लगेगा, डिमांड करने लगे, ठीक है। तो इसके वजह से यहाँ डिमांड का क्या होता है, स्कार्सिटी हो जाता है। तो यहाँ ऐसा फील होता है कि प्रोडक्शन क्या हो रहा है, डिक्रीज हो गया है, समझ गए बातों को। तो ऑप्शन ए हो जाएगा increase in money supply and decrease in production, तो ये चीज़ यहाँ के लिए करेक्ट हो जाएगा। तो दोस्तों आपको कैसा लगा वीडियो ये भी बताइएगा और आप अपना स्कोर जरूर बताइएगा, ठीक है। तो thanks for watching, okay bye, जय हिंद दोस्तों।